तो दोस्तों वरोक टो के लिए इतनी बड़ी खुस्खबरी वाला दूस्ती निव्शी पहली बार प्डेट के बारे में तो दोस्तों हुआ क्या कि पहले क्या होता था जब हम लोग आपको यहां का रूल समझना पड़े आप दो साल किसी भी company में काम कर रहे हो तो जो government ने law बनाया है कि हर दो साल में दो महिने का worker को live salary मिलती है मतलब जितनी आपकी basic salary है वो salary मिलती थी तो उसमें क्या होता था बहुत सारे company देती भी नहीं है तो यह आपका mistake है क्योंकि आपने महरे में complain नहीं करते हो क्योंकि यह agreement में clearly लिखा हुआ है कि एक साल में एक महिने का live salary दो साल में दो महिने का live salary तीन साल रूग गये था तीन महिने जितने साल भी रूग गये दोस्तों एक-एक महिने का एक्ष्रा आपको live salary लाजिम मिलेगा और एक-एक महिने का छुट्टी मिलेगा तो उसमें क्या होता था कि माल लिए basic salary आपको माल लिए 600 द्रम थी या 700 द्रम है 1000 है 1200 है तो वो मिल जाती थी बट दोस्तों इसमें एक update आया बताया गया है दोस्तों कि अब क्या होगा कि माल लिए आपकी salary 1200 है प्लस 300 300 खाने का या और भी कुछ ऐसा benefit रहता है दोस्तों प्लस 300 आप देखते होंगे कि 1200 प्लस 300 यह 1000 प्लस 300 900 प्लस 200 ऐसे इस तरह कर रहता है तो जो दोस्तों प्लस होता था वह company salary नहीं देती थी क्योंकि कि government ने यह आदेश दिया है कि कोई भी worker की माल लिए 1200 प्लस 300 है आपकी पूरी salary तो अगर आप एक साल बात जाते हो पूरी साल पूरा करने के बाद ऐसा नहीं हाफ से जाओगे तो उसको आपको मिलने का chance कम है अगर एक साल बात जा रहे हो दो साल बात जा रहे हो तो आपकी जितनी salary हो पूरी salary जितनी मतलब basic भी other allowance भी वो सारे salary आपको company देगी अगर company नहीं देती है दोस्तों तो इसके खिलाप आप मोहरे में लाजिम complain कर सकते हो उस company के खिलाप बुरा हाल हो जाएगा और वो company को लाजिम देना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारे लोग complain डर से नही यह police के पास तो एक भी करना नहीं है तो मोहरे में complain करना भी phone पर ठीक है यह बट आपके पास document होना चाहिए ऐसा नहीं आपके पास without document आप complain नहीं कर सकते हो कमप्लेंड करोंगे भी तो आपका सुना नहीं जाएगा इसलिए दोस्तों अगर company आपको नहीं दे रही है तो अपडेट के साथ जब तक जय ही